नमस्कार, मैं हूं सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम खबर बिहार, जहां बातें करते हैं बिहार की, खबरें होती है बिहार की। बिहार की खबरों के साथ साथ देश दुनिया में क्या कुछ चल रहा है, तमाम खबरों से हम आपको कराते हैं अपडेट। बिहार में शिक्षा रोजगार का क्या है हाल और गांव की सरकार को लेकर क्या कर रही है बिहार सरकार, तमाम खबरों से हम आपको कराते हैं अपडेट। अब लोकसभा चुनाव की रणनीति अब तेज हो गई है, हर जगह अब लोकसभा चुनाव की चर्चा भी होने लगी है। इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है कि जल मार्ग से जुड़ गया है भोजपुर जिला। सड़क मार्ग और रेल मार्ग से जुड़ने के बाद अब भोजपुर जिला को जल मार्ग से भी जोड़ा गया है। जिले में गंगा नदी में तीन जेटी का निर्माण किया गया है। तो यह भोजपुर के लिए अब बड़ी खबर है। वहीं आपको बता दें अगली बड़ी खबर के रूप में कि पटना सेंटर पर नियोजित शिक्षकों के जूते मोजे उतरवाने जाने पर शिक्षक संघ ने जताई आपत्ति। शिक्षक संघ के नेता आनंद कौशल और प्रदीप कुमार पप्पू ने विभाग पर शिक्षकों को अपमानित करने का आरोप लगाया है। आपको बता दें कि बिहार के नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा आज छब बीते दिन 26 फरवरी 2024 से शुरू हो गया है। एक तरफ जहां नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा का बहिष्कार कर रहे थे, वहीं दूसरी तरफ परीक्षा देने जब वह पहुंचे तो उनके साथ बदसलूकी की गई, यानी कि उनके जहां जूते कपड़े उतरवाए गए तो जैकेट और स्वेटर भी उतरवाए गए। यही नहीं, महिलाओं के मंगलसूत्र और कानवाली भी उतरवाने का कार्य किया गया, जिससे शिक्षक काफ़ी आक्रोशित हुए। दूसरी बात बता दें कि जहां शिक्षकों को यह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा था एक मामूली सी परीक्षा ली जाएगी, लेकिन जब परीक्षा देकर नियोजित शिक्षक बाहर निकले तो कहा गया कि यह कोई मामूली परीक्षा नहीं थी, बल्कि टी आर ई वन और टी आर ई टू के भी ऊपर के लेवल का प्रश्न आए थे। शिक्षक कह रहे हैं क्या पास होंगे या ना पास होंगे, या भगवान भरोसे है। कई शिक्षकों ने यह भी आरोप लगाया कि हमें माउस धरने पर भी जो तीर होता है वह इधर उधर भाग रहा था, जिसके कारण कई प्रश्न छूट गए। मुझे अकबकाहट लग रही थी, मुझे बहुत असहज महसूस कर रहे थे, फिर भी हम परीक्षा में बैठे हैं, देखते हैं सरकार क्या करती है। वहीं हम संरक्षक जीतनराम मांझी का नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर बड़ा आरोप है। जीतनराम मांझी ने कहा, ट्रांसफर पोस्टिंग के नाम पर 50-50 लाख रुपए लेकर हजार करोड़ रुपए कमाने की कोशिश की गई है। यह जीतनराम मांझी का बड़ा आरोप है। तो वहीं हम आपको बता दें कि मशहूर गजल गायक पंकज उधास नहीं रहे। तिहत्तर साल की उम्र में लंबी बीमारी के कारण मुंबई में उनका निधन हो गया। पंकज उधास की गजलों को देश के साथ ही विदेश में भी काफ़ी पसंद किया जाता था। फिल्म नाम के गीत चिट्ठी आई है से उन्हें दुनिया में पहचान मिली थी। तो अपनी पूरी टीम की ओर से भी उन्हें श्रद्धांजलि। वहीं तेजस्वी की यात्रा से पहले फाड़े जा रहे पोस्टर। जदयू के प्रदेश महासचिव निखिल मंडल ने आरजेडी पर बड़ा आरोप लगाया है। जदयू का आरोप है कि तेजस्वी की यात्रा से पहले जदयू के पोस्टर को आरजेडी समर्थक उतार रहे हैं। यह बड़ा आरोप लगाया गया है। वहीं हम आपको बता दें कि बिहार में लगातार पीएम की दौरा अब शुरू होने वाला है। वहीं पीएम के दौरे को लेकर एनडीए नेता काफ़ी उत्साहित हैं। पीएम मोदी के बिहार दौरे को लेकर एनडीए के नेता उत्साहित है। पीएम मोदी औरंगाबाद और बेगूसराय में कई योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। बिहार में बीजेपी जेडीयू एक साथ होने के बाद पीएम और मोदी, पीएम मोदी और नीतीश कुमार एक मंच पर होंगे। औरंगाबाद और बेगूसराय में जनसभा करेंगे पीएम मोदी। आपको बताते चले अगली बड़ी खबर के रूप में कि लोकसभा चुनाव से पहले पीएम मोदी की बड़ी सौगात है। पीएम मोदी ने सोमवार को भारतीय रेलवे के इकतालीस हजार करोड़ रुपए लागत की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया है। तो यह बिहार के लिए बहुत बड़ी सौगात मानी जा रही है। वहीं कठिन सवाल से शिक्षक संघ में आक्रोश व्याप्त हो गया है। सक्षमता परीक्षा में कठिन सवाल से शिक्षक संघ में आक्रोश जताया है। नौकरी से हटाने की साजिश का लगाया है आरोप है कि यह सरकार परीक्षा नहीं बल्कि नौकरी से हटाने के लिए शिक्षकों को इस तरह के प्रश्न दिए जा रहे हैं, कठिन परिस्थिति दिए जा रहे हैं। वहीं मौसम का मिजाज एक बार फिर बदलता दिख रहा है। बिहार में एक बार फिर बारिश के आसार बताए जा रहे हैं। पटना सहित बिहार के कई जिलों में एक बार फिर से बारिश के आसार नजर आ रहे हैं। मौसम विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक 27 और 28 को पटना सहित बिहार के कई हिस्सों में बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं राज्य में लघु उद्योगों का बिछेगा अब जाल, पर्यटन दिवस भी मना। आपको बता दें कि राज्य के विकास के लिए नीतियां बनानी होगी। यहाँ लघु स्तरीय उद्योग का जाल विकसित करना है। यूपी में निवेश को हो, निवेश हो रहा है। यूपी में 36 तरह की पॉलिसी है। अधिकारियों को इन नीतियों का अध्ययन करने का निर्देश दिया गया है। तो वहीं हम आपको बता दें 4477 पैक्सों में मार्च से कंप्यूटर लगने शुरू हो जाएंगे। तैयारी शुरू की गई है। बिहार के 4477 पैक्सों में मार्च में कंप्यूटर लगने शुरू हो जाएंगे। प्रथम चरण में इन सभी पैक्सों में कंप्यूटराइजेशन का काम पूरा कर लिया जाएगा। पैक्स कंप्यूटराइजेशन पर समीक्षा के बाद मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार ने यह जानकारी दी। दिल्ली रवाना होने से पहले मंत्री ने विभागीय कार्यालय में समीक्षा बैठक भी की है। तो यह पैक्स के लिए बड़ी खबर थी। वहीं वाटरमार्क पेपर पर ही जारी होंगे अब बालू के लिए ई चालान। नई व्यवस्था के अप्रैल से लागू होने की संभावना जताई गई है। राज्य के सभी बालू घाटों पर जारी होने वाले बालू चालान अब वाटरमार्क वाले पेपर पर ही जारी किए जाएंगे।
वाटरमार्क पेपर विभाग की तरफ से जिला खनन कार्यालय को मुहैया कराया जाएगा। तो बालू खनन को लेकर यह बड़ी बात सामने आई है। तो वहीं किसानों के लिए खुलेगा अब कॉल सेंटर। उप मुख्यमंत्री ने कृषि विभाग के कार्यों को देखा, युवकों को कृषि की तरह का कृषि की तरफ आकर्षित करे, विजय कुमार सिन्हा ने कहा है। राज्य के किसानों की समस्याओं का समाधान के लिए कॉल सेंटर खोला जाएगा। बीते दिन कृषि विभाग की समीक्षा के दौरान उप मुख्यमंत्री सह कृषि मंत्री विजय कुमार सिन्हा ने अधिकारियों को इस बाबत आवश्यक दिशा निर्देश जारी कर दिया है। तो वहीं राजद माई बाप की पार्टी तो एनडीए का जनता सब कुछ, बोले सम्राट चौधरी। चोर दरवाजे से सत्ता में आए लोगों को हटना पड़ेगा। विद्यापति भवन में भाजपा का अधिवक्ता समागम। उप मुख्यमंत्री सह प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने राजद पर कटाक्ष किया है। भाजपा विधि प्रकोष्ठ की ओर से रविवार को विद्यापति भवन में आयोजित अधिवक्ता समागम अधिवक्ता समागम में उन्होंने कहा कि राजद नेता कर रहे हैं उनकी पार्टी बाप की है, उनके पिता कहते थे कि पार्टी माई की है, सही भी है। राजद माई बा माई और बाप की ही पार्टी है, जबकि एनडीए के लिए माई बाप जनता ही है। तो यह सम्राट चौधरी का बड़ा बयान आया है। वहीं बता दें कि पटना समेत आठ जिलों में अवैध बालू खनन की निगरानी करेगा अब चेक पोस्ट। संपर्क पथ के मुख्य सड़क को जोड़ने वाली जगहों पर चेक पोस्ट बनेंगे, सीसीटीवी कैमरे भी लगेंगे। राज्य के अस्सी घाटों से हो रहा है बालू का फिलहाल खनन। वहीं लोकसभा क्षेत्र में तीन साल पूरा करने वाले कर्मियों के तबादले की रिपोर्ट तलब की गई है। चुनाव आयोग के निर्देश पर सामान्य प्रशासन विभाग ने जारी किया है यह पत्र। वहीं हम आपको अगली खबर बता दें कि विकास वैभव ने कहा है कि वैकल्पिक शिक्षा से हल होगी रोजगार की चुनौतियां। बताते चले कि आईजी विकास वैभव ने जी टी I R शिखर सम्मेलन में कहा कि अगर भारत को एक विकसित राष्ट्र बनना है तो बिहार को एक विकसित राज्य बनाना बनना होगा। वैकल्पिक शिक्षण मॉडल बढ़ती युवा आबादी की रोजगार आवश्यकताओं को पूरा करने की कुंजी है। तो वहीं बता दें कि राजधानी में जल संरक्षण के लिए ग्यारह तालाबों का होगा अब जीर्णोद्धार। पटना नगर निगम की वित्तीय वर्ष 2024-25 का बजट 28 फरवरी को लाया जाएगा। 30 करोड़ पर्यावरण संरक्षण पर खर्च करेगा नगर निगम। वहीं डीजल और पेट्रोल से चलने वाले वाहन सीएनजी में बदले जाएंगे। शहर में धूलकण से निपटने के लिए एंटी स्मॉग गन की भी खरीद होगी। तो इस तरह से मार्च में बाजार में सुधार होने की बात है। तो वहीं कर्मचारियों के डीए में चार फीसदी की वृद्धि संभव। केंद्र सरकार मार्च महीने में कर सकती है बढ़ोतरी का ऐलान। छियालीस फीसदी से बढ़कर मौजूदा महंगाई भत्ता पचास फीसदी हो जाएगा। आपको बता दें कि पिछली बार भी इतनी ही बढ़ोतरी हुई थी। आपको बताते चले कि काफ़ी पेंशनधारियों को भी इसमें फ़ायदा होगी। तो बिहार में नियोजित शिक्षकों का भी इसमें फ़ायदा मिलेगा। तो वहीं राहुल गांधी ने कहा है कि हमारी सरकार आई तो एक मिनट में एमएसपी लागू करेंगे। यानी कि आगरा के टेढ़ी बगिया पर बीते दिन दोपहर सियासत की साझा लकीर खींच गई। दो दल दो विचार मिले और दो लड़कों ने साझा संकल्प लिया, भाजपा हटाओ देश बचाओ, यूपी में अस्सी हराओ और संविधान बचाओ। इस दौरान राहुल राहुल गांधी ने ऐलान किया कि हमारी सरकार आई तो एक मिनट में एमएसपी लागू करेंगे। तो अब वहीं बता दें कि चुनावी डुगडुगी बजने से पहले घोषणाओं की लगेगी झड़ी। बिहार को प्रधानमंत्री सप्ताह भर के अंदर देंगे दो लाख करोड़ रुपए से अधिक का उपहार। सत्ता पक्ष की पहल को भाप कर विपक्ष हुआ सक्रिय, बढ़ी चुनावी गहमा-गहमी। अट्ठाईस को राजनाथ सिंह, दो मार्च को प्रधानमंत्री औरंगाबाद में आएंगे एवं पाँच को गृह मंत्री अमित शाह आ रहे हैं बिहार दौरे पर। तो लगातार नेताओं का दौरा शुरू। वहीं बचे वार्डों में पहली तिमाही तक शुरू हो जाएगी नल से जल की आपूर्ति। तीस हजार से अधिक ग्रामीण वार्डों के भू जल में आयरन, फ्लोराइड व आर्सेनिक की मात्रा अधिकतम से भी अधिक है। तो इस तरह से नल जल का भी बातें आगे की बढ़ाने की बातें आ रही है। वहीं बिहार को 10 दिनों में पीएम 2 लाख करोड़ से अधिक की सौगात देंगे, उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है। भाजपा नेताओं ने पीएम के मन की बात को सुना। 2 मार्च को कई योजनाओं का उद्घाटन पीएम मोदी करेंगे। वहीं बिहार में इन दिनों बिहार के नियोजित शिक्षक जो है आंदोलनरत हैं और अपनी मांगों के लिए सरकार से आग्रह कर रहे हैं। इधर बिहार में अब एक लाख की आबादी पर एक थाना होगा। दियारा से लेकर घनी आबादी वाले क्षेत्रों पर पुलिस की पकड़ बढ़ेगी। एक सौ छिहत्तर पुलिस चौक चौकी के थाना बनने से राज्य में एक हज़ार दो सौ बारह थाने हो गए हैं। छह जिलों में बने सत्ताईस नए थाना पटना, भोजपुर, सारण, रोहतास, नवादा और वैशाली में बनाए गए हैं। बालू माफियाओं पर कार्रवाई में प्रमुख उपलब्धियों वाले कई जिले शामिल किए गए हैं। तो वहीं हम आपको बता दें कि सियासत नहीं विकास किया है, पीएम मोदी ने कहा है। प्रधानमंत्री ने गुजरात में देश के सबसे लंबे केबल पुल सुदर्शन सेतु का किया उद्घाटन। 500 करोड़ को बिहार की विभिन्न योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण भी किया गया। वहीं पीएम ने पूर्णिया मेडिकल कॉलेज अस्पताल का भी लोकार्पण किया है। वहीं किसानों को घर बैठे मिलेगा बिजली का कृषि कनेक्शन। बिहार में पंचायत और प्रखंड स्तर पर लगाए जाएंगे विशेष शिविर। किसानों को मिलेगा निःशुल्क कनेक्शन। सत्तर पैसे प्रति यूनिट दी जा रही है बिजली। कृषि फील्ड फीडर को सौर ऊर्जा से चलाने की अब तैयारी भी चल रही है। वहीं तेजस्वी यादव ने कहा है कि राज्य सरकार से जनता उब गई है। तीन मार्च को जन विश्वास रैली के लिए दे रहे हैं निमंत्रण। दूसरे चरण में वे 1400 किलोमीटर रोड शो करेंगे। तो तेजस्वी यादव ने बताया है कि बिहार के जनता जो है सरकार से उब चुकी है। तो वहीं हम आपको बता दें कि उद्यमी योजना में बिना जियो टैगिंग टैगिंग के दूसरी किस्त नहीं दी जाएगी। लाभ लेने के बाद भी उत्पादन नहीं शुरू करने वाली इकाई को चिन्हित कर होगी कार्रवाई। महाप्रबंधन ने प्राथमिकी का भी दिया है आदेश। तो वहीं पीटीसी बिहार पुलिस के 40 प्रतिशत जवान निशाना लगाने में चुके। वर्ष 2004 से 2009 के बीच नियुक्त है पाँच सिपाही प्रशिक्षण में हुए थे शामिल और दोबारा मिलेगा इन्हें मौका। और आपको बताते चले कि इन दिनों लगातार लोकसभा चुनाव की तैयारी में लोग लग गए हैं। तो आज की बस खास खबरें यही थी, आपकी काम की खबरें भी हो सकती है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।